तो CANVA के माध्यम से आप कैसे एक अर्निंग वेबसाइट बना सकते हो, आज मैं आपको बताऊंगा। सो दोस्तों, आज के मेथड को मैंने थ्री स्टेप्स में डिवाइड किया है। तो स्टेप नंबर वन में हम एक एफ्रो प्रोडक्ट को चूज़ करेंगे। स्टेप नंबर टू में हम अपने एफ्रो प्रोडक्ट के अनुसार एक सिंगल पेज वेबसाइट क्रिएट करेंगे। एंड स्टेप नंबर थ्री में हम अपनी सिंगल पेज वेबसाइट को फ्री के ट्रैफिक सोर्स के ऊपर प्रमोट करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर स्टेप नंबर वन को परफॉर्म करते हैं। तो हमें एक एफ्लो प्रोडक्ट को चूज़ करना है। एंड एफ्लो प्रोडक्ट को चूज़ करने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करने वाले डिशो ट्वेंटी फोर का। तो सिंपली आपको डिशो ट्वेंटी फोर के ऊपर आना है और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। जैसा आप डिशो ट्वेंटी फोर के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे और इसकी मार्केट प्लेस को ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। एंड यू कैन सी आपको यहाँ पर बहुत सारे प्रोडक्ट्स मिल रहे हैं। अब आपको यहाँ से एक प्रोडक्ट को चूज़ कर लेना है। जैसे कि इस वीडियो में हम यहाँ पर इस प्रोडक्ट का एग्जाम्पल लेने वाले हैं। तो प्रोडक्ट का नेम क्या है? The well signal. Basically manufacture niche का एक प्रोडक्ट है। अगर हम इस प्रोडक्ट को प्रमोट करते हैं तो आपको यहाँ पर साफ मेंशन किया गया है कि आपको यहाँ पर पर सेल का फोर्टी सिक्स डॉलर तक का कमीशन मिल जाता है। मान लो मैं यहाँ पर दिन की दस सेल भी निकलवा लेता हूँ तो ईजिली मैं यहाँ पर पर डे के फोर सिक्सटी डॉलर तक को अर्न कर सकता हूँ। तो सिंपली हम यहाँ पर इस प्रोडक्ट को प्रमोट करने वाले हैं। एंड दोस्तों, जैसे कि मैं आपको अपनी हर वीडियो के अंदर रिकमेंड करता हूँ, जब भी आप किसी भी प्रोडक्ट को प्रमोट करें तो प्रमोट करने से पहले आपको उस प्रोडक्ट के sales page and effort support page को ज़रूर चेक करना है, ताकि आपको आइडिया लग जाए कि प्रोडक्ट किसके बारे में है और कैसे आपको उसको प्रमोट करना है। एंड सपोर्ट पेज के अंदर आपको रिसोर्स मिल जाते हैं जिनका यूज़ कर कर आप अपनी स्ट्रैटेजी बना सकते हैं, राइट ऑडियंस के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और इजीली आप यहाँ पर अपने प्रोडक्ट को प्रमोट कर सकते हैं। तो पहले आपको sales page and support page को चेक करना है, उसी के बाद ही आपको अपने प्रोडक्ट को प्रमोट करना है। एंड प्रमोट करने के लिए आपको यहाँ पर आना है, प्रमोट नाउ इसके ऊपर क्लिक करना है। अब आपके सामने आपका एफर्ट लिंक आ जाएगा, तो यहाँ से आपको अपने प्रोमो लिंक को कॉपी कर लेना है, जिसको आपको नोट पैड के अंदर सेव कर देना है। एंड बाद में हम यहाँ पर अपने प्रोमो लिंक का यूज़ करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पर अपने प्रोडक्ट को चूज़ कर लें, उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप को परफॉर्म करना है। मीन्स नेक्स्ट स्टेप में हमें अपने प्रोडक्ट के लिए एक सिंगल पेज वेबसाइट को क्रिएट करना है। तो वेबसाइट क्रिएट करने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर अपने वेबसाइट के लिए कंटेंट को क्रिएट करना पड़ेगा, जिसको हम अपनी वेबसाइट के अंदर यूज़ करने वाले हैं। एंड कंटेंट को क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करेंगे चैट जीपीटी का। तो सिंपली आपको चैट जीपीटी के ऊपर आना है और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है और इसके माध्यम से आपको यहाँ पर अपनी वेबसाइट का कंटेंट क्रिएट कर लेना है।
जैसे कि मैंने यहाँ पर कुछ कंटेंट बनाया है एंड कंटेंट के लिए मैंने यहाँ पर इस प्रॉम्प्ट का यूज़ किया है। तो प्रॉम्प्ट का मैक्सिमम पार्ट मैंने यहाँ पर रिसर्च किया है, मीन्स यहाँ पर मैंने अपने support page and sales page का यूज़ किया है और उसके माध्यम से मैंने यहाँ पर यह पता किया है कि वेल सिग्नल किसकी अकॉर्डिंग है, मीन्स क्या क्या इसके अंदर चीज़ें हैं जिनका यूज़ कर कर हम यहाँ पर अपनी वेबसाइट बना सकते हैं। मैंने क्या क्या यहाँ पर ये ऑफर करता है जिसका यूज़ कर कर हम अपनी वेबसाइट बना सकते हैं। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा है, the well signal fixes that fast using proof sound wave technology. Just kick back, listen to the special well signal audio segment a day and watch the success pour in. तो इस प्रकार का कंटेंट मैंने यहाँ पर सेल्स पेज और सपोर्ट पेज के माध्यम से पाया था, जिसको मैंने यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दिया। उसके बाद मैंने यहाँ पर लिख दिया है प्लीज़ मेक एक single page website content here, then enter, इसके ऊपर क्लिक कर दिया। एंड चैट जीपीटी ने यहाँ पर मुझे कमाल करके दे दिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपकी वेबसाइट का कंटेंट यहाँ पर बनकर रेडी हो चुका है। अब आपको ओनली यहाँ पर इस कंटेंट को अपनी वेबसाइट के अंदर कॉपी एंड पेस्ट करना है और आपकी वेबसाइट यहाँ पर बनकर रेडी हो जाएगी। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि आप किस तरीके से अपनी वेबसाइट को बनाएंगे, मीन्स किस प्लेटफॉर्म का यूज़ कर कर आप अपनी वेबसाइट बना सकते हैं। तो गाइस हम यहाँ पर यूज़ करेंगे CANVA का, और CANVA के माध्यम से मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा कि आप किस तरीके से अपनी वेबसाइट बना सकते हैं। तो CANVA के माध्यम से वेबसाइट क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको CANVA के ऊपर आना है और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। जैसे आप CANVA के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे उसके बाद आपको सर्च के अंदर आना है एंड यहाँ पर आपको टाइप कर देना है वेबसाइट। जैसे ही आप यहाँ पर टाइप करेंगे वेबसाइट तो आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा वेबसाइट का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा एंड यू कैन सी आपको यहाँ पर बहुत सारे टेम्पलेट्स मिल रहे हैं। अब आपको यहाँ से एक टेम्पलेट को चूज़ कर लेना है, उसको कस्टमाइज़ करना है और अपने कंटेंट को वेबसाइट के अंदर रिप्लेस कर देना है। जैसे कि मैं यहाँ पर इस टेम्पलेट का यूज़ करने वाला हूँ, तो सिंपली मैं यहाँ पर आऊँगा एंड यहाँ पर मैं इस टेम्पलेट का यूज़ करूँगा। जैसे कि मैं यहाँ पर इस टेम्पलेट का यूज़ करने वाला हूँ, इसका मैं यूज़ करने वाला हूँ, तो सिंपली मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा, देन कस्टमाइज दिस टेम्पलेट, इसके ऊपर हम क्लिक कर देंगे। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा एंड यू कैन सी यहाँ पर आपको बना बनाया टेम्पलेट मिल जाएगा। अब आपको इसको कस्टमाइज़ करना है, यहाँ पर आपको अपने कंटेंट को रिप्लेस करना है और आपकी वेबसाइट यहाँ पर बनकर रेडी हो जाएगी। ओके, अब आपको यहाँ पर और भी टेम्पलेट मिल रहे हैं, तो आप यहाँ पर इस टेम्पलेट जगह किसी अन्य टेम्पलेट का भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर किसी दूसरे टेम्पलेट का यूज़ कर लेता हूँ। जैसे कि मान लो मुझे ये वाला टेम्पलेट भी अच्छा लग रहा है तो मैं इसका भी यूज़ कर सकता हूँ। तो मैं इसको भी ऊपर भी क्लिक करता हूँ एंड कस्टमाइज दिस टेम्पलेट, इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ।
तो आपके सामने इसका इंटरफेस भी ओपन हो जाएगा एंड यू कैन सी आप इसको भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं। ठीक है, मुझे यहाँ पर ये नहीं चाहिए, मैं थोड़ा और भी यहाँ पर एनालाइज कर लेता हूँ। एक बेहतरीन सा टेम्पलेट मैं यहाँ पर चूज़ कर लेता हूँ। ठीक है, थोड़ा बहुत समय आपको यहाँ पर व्यतीत करना है एंड आपको यहाँ पर बना बनाया बेहतरीन सा टेम्पलेट मिल जाएगा जिसका आप यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो थोड़ा सा आपको उसको ध्यान से देखना है। टेम्पलेट आपको यहाँ पर मिल जाएगा। जैसे मुझे यहाँ पर ये वाला टेम्पलेट यूज़ करना है तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड कस्टमाइज इस टेम्पलेट इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर एनालाइज करूँगा कि यहाँ पर ये टेम्पलेट मेरी रिक्वायरमेंट को फुलफिल करता है। जैसे कि यहाँ पर इसका फर्स्ट लेआउट है, यहाँ पर ये वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट है, ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा है तो मैं इसी को कस्टमाइज़ करूँगा। तो इसको मैं यहाँ पर यूज़ नहीं करने वाला, तो इसको मैं डिलीट कर दूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर कस्टमाइज़ करूँगा। ओके, तो पहला पार्ट आपको यहाँ पर मिलता है लोगो का, तो आपको इसके ऊपर आना है एंड यहाँ पर आपको अपना खुद का लोगो डाल देना है जिसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर अपनी वेबसाइट क्रिएट कर रहे हैं। आप उसका नाम भी यहाँ पर डाल सकते हैं। जैसे कि मैं वेल्थ सिग्नल के अकॉर्डिंग अपनी वेबसाइट क्रिएट कर रहा हूँ तो यहाँ पर मैं टाइप कर दूँगा वेल्थ सिग्नल। तो मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ वेल्थ सिग्नल। तो इस तरीके से यहाँ पर मैंने अपना लोगो बना लिया। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना टाइटल कॉपी एंड पेस्ट करना है। तो मैं यहाँ पर जाऊँगा, यहाँ से मैं इसके टाइटल को कॉपी कर लूँगा। तो यहाँ से मैं लेकर यहाँ तक इसको कॉपी करूँगा, ज़्यादा मैं कॉपी नहीं करने वाला हूँ, तो यहाँ तक मैं इसको कॉपी करूँगा एंड इसको मैं इससे रिप्लेस कर दूँगा। ओके, अब मैं इसको कस्टमाइज़ करने वाला हूँ, तो इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा एंड यहाँ पर मैं इसको चूज़ कर लूँगा। ओके, एंड इसको मैं मिडिल में सेट कर दूँगा। ओके, तो इस प्रकार से यहाँ पर मैंने इसको कस्टमाइज़ कर लिया। उसके बाद मुझे यहाँ पर इस पार्ट को भी रखना है, तो मैं इसको यहाँ से कॉपी करूँगा। अगेन मैं यहाँ पर जाऊँगा एंड इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा, यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा एंड यहाँ पर मैं इसको कॉपी एंड पेस्ट कर दूँगा। ओके, तो यहाँ पर मुझे इसको कॉपी एंड पेस्ट करना है, तो उससे पहले मैं इसका थोड़ा साइज़ डिक्रीज़ कर देता हूँ ताकि यहाँ पर ये थोड़ा सेट हो जाए। ठीक है, थोड़ा सा मैं इसको यहाँ पर साइज़ डिक्रीज़ कर देता हूँ। ओके, इस प्रकार से यहाँ पर मैंने इसको रख दिया है। अब मैं इसको कॉपी करूँगा, इसका साइज़ मैं अगेन यहाँ पर डिक्रीज़ कर दूँगा इस तरीके से। ठीक है, तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर क्या किया है, इसको यहाँ पर कस्टमाइज़ कर दिया है। ठीक है, अगेन मैं यहाँ पर इसको कॉपी करने वाला हूँ, थोड़ा कलर मैं इसका चेंज कर दूँगा ताकि ये थोड़ा यूनिक नज़र आए और थोड़ा प्रोफेशनल भी दिखाई दे। ठीक है, तो इस प्रकार से यहाँ पर मैंने इसका कलर चेंज कर दिया है। कलर मैं इसका यहाँ पर थोड़ा अलग रखने वाला हूँ, कलर ये मुझे पसंद नहीं आ रहा है तो इसको मैं थोड़ा सा अलग बना देता हूँ। जैसे मैं इस पर अलग अगेन क्लिक करता हूँ, यहाँ से मैं येलो चूज़ कर लेता हूँ। ठीक है, तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर क्या कर लिया है, इसका टाइटल कस्टमाइज़ कर लिया है। उसके बाद अगर आपको इस पार्ट को रखना तो आप इसको रख सकते हैं, नहीं तो आपको इसको डिलीट कर देना है। तो मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, इसको भी मैं यहाँ पर डिलीट कर देता हूँ एंड इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने इसको डिलीट कर दिया। अब मुझे यहाँ पर इमेज को रिप्लेस करना है, तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा, इसको पहले मैं यहाँ पर डिलीट कर दूँगा। उसके बाद आपको अपने प्रोडक्ट के अनुसार इमेज क्रिएट कर लेना है, इसको आपको अपलोड के अंदर डाल देना है और अपलोड से आपको यहाँ पर इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है एंड इस प्रकार से आपको यहाँ पर इसको लगा देना है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर क्या कर लिया है, मैंने यहाँ पर अपना कंटेंट बना लिया। ओके, तो यहाँ पर मैंने अपना कंटेंट बना लिया है। थोड़ा सा मैं इसको डिक्रीज़ कर देता हूँ ताकि थोड़ा और प्रोफेशनल लगे, ठीक है। तो इसको प्रोफेशनल बनाने के लिए थोड़ी आपको मेहनत करनी पड़ेगी। जितना प्रोफेशनल आप यहाँ पर इसको बनाएंगे उतनी अच्छी वेबसाइट आपकी यहाँ पर बनकर रेडी हो जाएगी। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर थोड़ा सा वर्क कर लिया है और यहाँ पर मैंने अपनी वेबसाइट को थोड़ा अच्छे से बनाने की कोशिश की है, ठीक है। तो इस प्रकार से मैं थोड़ा सा इसको कस्टमाइज़ कर लेता हूँ। ओके, तो इस प्रकार से मैंने यहाँ पर इसको कस्टमाइज़ कर लिया है। अब आपको यहाँ पर अपना कॉल टू एक्शन देना है। जैसे कि मैं यहाँ पर इसको डिलीट कर देता हूँ एंड यहाँ पर मैं लिख देता हूँ वेल्थ सिग्नल। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर इसको लिख दिया है एंड इसके ऊपर आप अपने एफर्ट लिंक को ऐड कर सकते हैं। तो लिंक को ऐड करने के लिए आपको यहाँ पर आना है एंड यहाँ पर आपको लिंक का ऑप्शन नज़र आएगा। जैसे कि आपको यहाँ पर लिंक का ऑप्शन दिखाई देगा तो आपको उसके ऊपर क्लिक कर देना है एंड यहाँ पर आपको अपने एफर्ट लिंक को ऐड कर देना है। जैसे कि मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, जैसे कि हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर आपको लिंक का ऑप्शन दिखाई देगा। लिंक का ऑप्शन दिखाई देगा तो आपको उसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको अपने एफर्ट लिंक को ऐड कर देना है। जैसे कि मैं यहाँ पर अपने एफर्ट लिंक को ऐड कर दूंगा, देन डन, इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। तो इस तरीके से यहाँ पर मैंने अपने एफर्ट लिंक को ऐड कर दिया। तो यहाँ पर मैंने अपने फर्स्ट पेज को क्रिएट कर लिया। अब आपको यहाँ पर आना है, यहाँ पर आपको इमेज को चेंज कर देना है। अगर आप यहाँ पर सेम इमेज रखना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको यहाँ पर अपनी मर्जी के अनुसार ही इमेज को रखना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना कंटेंट चेंज कर देना है। जैसे कि मैं यहाँ पर आता हूँ एंड यहाँ से मैं इसके कंटेंट को चेंज करना चाहूँगा। जैसे कि मान लो मैं यहाँ पर इस पार्ट को रखना चाहता हूँ तो इसको मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक कॉपी कर लूँगा। यहाँ पर मैं अगेन आऊँगा एंड इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूँगा। साइज़ में इसका थोड़ा डिक्रीज़ कर दूँगा, जैसे कि इसके साइज़ में यहाँ पर थर्टी टू रख लेता हूँ। ओके, इसको मैं बोल्ड कर दूँगा ताकि ये थोड़ा अलग नज़र आए। ओके, अब मैं यहाँ पर इस कंटेंट को चेंज करूँगा तो यहाँ पर मैं जाऊँगा, यहाँ से लेकर यहाँ तक मैं इसको कॉपी कर लूँगा एंड इसको मैं इससे रिप्लेस कर दूँगा। तो इस तरीके से यहाँ पर मैंने अपना कंटेंट भी रिप्लेस कर लिया। उसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा इसका। अब मैं इसको रिप्लेस करने वाला हूँ तो इसको मैं यहाँ पर इससे रिप्लेस करूँगा। तो यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लूँगा, अगेन यहाँ पर जाऊँगा एंड यहाँ पर मैं इससे इसको रिप्लेस कर दूँगा एंड इसको थोड़ा सा मैं कस्टमाइज़ कर लेता हूँ इस तरीके से। तो यहाँ पर मैंने इसको रिप्लेस कर दिया। उसके बाद मैं यहाँ पर इस पार्ट को रखने वाला हूँ तो यहाँ से मैं इसको कॉपी करूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर इससे रिप्लेस कर दूँगा इस तरीके से, ठीक है। एंड थोड़ा सा मैं इसका साइज़ को डिक्रीज़ कर देता हूँ ताकि यहाँ पर ये थोड़ा सेट हो जाए। तो इसका मैंने साइज़ थोड़ा सा डिक्रीज़ कर दिया। ओके, सेम इसी तरीके से यहाँ पर मैं इसको भी रिप्लेस करूँगा तो इसको मैं कॉपी कर लूँगा एंड इससे मैं इसको यहाँ पर रिप्लेस कर दूँगा। सेम इसी तरीके से हम यहाँ पर इसको इससे रिप्लेस करेंगे तो यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर इससे रिप्लेस कर दूँगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर अपनी वेबसाइट को कस्टमाइज़ कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा रीड द रिव्यूज़ का। तो हमारा यहाँ पर रिव्यूज़ बनकर रेडी हो चुके हैं। तो यहाँ से मैं रिव्यूज़ को कॉपी कर लेता हूँ, जैसे कि इसको मैं कॉपी कर लूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर इससे इस तरीके से रिप्लेस कर दूँगा, ठीक है। नेम वगैरह चेंज करते नेम वगैरह भी आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो दूसरा जो रिव्यू है उसको मैं यहाँ पर रिप्लेस कर देता हूँ, तो इसको मैं कॉपी करूँगा एंड इससे मैं इसको यहाँ पर रिप्लेस कर दूँगा। सेम इसी तरीके से आपको यहाँ पर इसको भी रिप्लेस कर देना। तो इस तरीके से यहाँ पर मैंने रिव्यूज़ को भी चेंज कर दिया और वेबसाइट का मैक्सिमम पार्ट मैंने यहाँ पर बनाकर दे दिया। उसके बाद अगर आपको यहाँ पर इसके अंदर चेंज करना है तो आप इसके अंदर भी चेंज कर सकते हैं। जैसे कि मान लो मैं यहाँ पर इस पार्ट को रखना चाहता हूँ, इस वाले पार्ट को रखना चाहता हूँ, तो इसको आप यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर सकते हैं। जैसे कि मान लो आपको इस पार्ट को यहाँ पर रखना है तो आपको इसको कॉपी कर लेना है एंड आप इसको यहाँ पर इस तरीके से रिप्लेस कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर इसको रिप्लेस किया है, सेम इसी तरीके से आप यहाँ पर इसको रिप्लेस कर सकते हैं। तो इसको मैं यहाँ पर थोड़ा डिलीट कर दूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर इस तरीके से रिप्लेस कर दूँगा, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर मैंने अपनी मैक्सिमम वेबसाइट बनाकर रेडी कर ली है। जैसे कि यहाँ पर मैंने इसका मेन पेज क्रिएट कर लिया है, यहाँ पर मैंने कंटेंट चेंज कर दिया है, इस कंटेंट को मैंने यहाँ पर अपने अनुसार चेंज कर दिया है, इसको मैंने चेंज कर दिया है, इसको मैंने चेंज कर दिया है। अगर आपको यहाँ पर कॉन्टैक्ट पेज रखे तो आप यहाँ पर कॉन्टैक्ट पेज रख सकते हैं। मुझे यहाँ पर कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट पेज की आवश्यकता नहीं है तो मैं इसको डिलीट कर दूँगा। तो इस पेज को मैंने यहाँ पर डिलीट कर दिया है। अब लास्ट पेज के अंदर मुझे यहाँ पर अपना कॉल टू एक्शन देना है। जैसे कि पहले मैं इसका यहाँ पर कलर चेंज करूँगा तो मैं बैकग्राउंड के ऊपर जाऊँगा एंड यहाँ से मैं इस कलर को चूज़ कर लूँगा। उसके बाद मैं यहाँ पर जाऊँगा एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा गेट स्टार्टेड नाउ का, तो इसको मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक कॉपी करूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर रिप्लेस कर दूँगा। तो उसके लिए मैं यहाँ पर आऊँगा, टेक्स्ट इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड यहाँ पर इस तरीके से मैं इसको रिप्लेस कर दूँगा। इसके साइज को मैं यहाँ पर डिक्रीज़ कर दूँगा, लाइक 42 यहाँ पर रखने वाला हूँ। पहले इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ एंड साइज़ मैं इसका यहाँ पर डिक्रीज़ कर दूँगा इस तरीके से, ठीक है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर इसके साइज़ को भी डिक्रीज़ कर देना है, ठीक है। इस तरीके से मैंने यहाँ पर इसको डिक्रीज़ कर दिया। अब आपको उसको कस्टमाइज़ कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर इस पर क्लिक करूँगा, इसके ऊपर क्लिक करूँगा, अब मैं इनके कलर्स को चेंज कर दूँगा। जैसे कि मैं यहाँ पर इसका कलर चेंज कर दूँगा, ठीक है। तो पहले मैं इसको थोड़ा बोल्ड कर लेता हूँ, इसको मैंने बोल्ड कर लिया है। थोड़ा मैं साइज़ इसका इंक्रीज़ कर देता हूँ, ठीक है। कलर मैं इसका यहाँ पर रख लेता हूँ वाइट, ओके। इसको मैं यहाँ पर ब्लैक रखने वाला हूँ और इसका कलर भी मैं यहाँ पर रिप्लेस कर दूँगा। थोड़ा साइज़ मैं इसका इंक्रीज़ कर देता हूँ एंड कलर मैं इसका यहाँ पर रखने वाला हूँ येलो। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर इसका कलर चेंज कर दिया है। अब अगेन आपको यहाँ पर आना है, इसको कॉपी कर लेना है। यहाँ पर आपको लिंक का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। अगेन आपको यहाँ से अपने एफर्ट लिंक को कॉपी करना है एंड इसको आपको यहाँ पर रिप्लेस कर देना है, देन डन इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो इस तरीके से यहाँ पर मैंने अपनी कंप्लीट वेबसाइट क्रिएट कर ली। जैसे आप यहाँ पर अपनी कंप्लीट वेबसाइट क्रिएट कर लें, उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, पब्लिश वेबसाइट का आपको यहाँ पर ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपको अपनी वेबसाइट को पब्लिश कर लेना है। तो पहले मैं आपको यहाँ पर अपनी वेबसाइट का प्रीव्यू दिखा देता हूँ। तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा। जैसा हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने हमारी वेबसाइट का प्रीव्यू आ जाएगा। तो हमारी वेबसाइट कुछ इस प्रकार से हमारे कस्टमर को दिखाई देगी।
तो इस तरीके से यहाँ पर मैंने अपनी वेबसाइट बना लिया है। अब आपको पब्लिश वेबसाइट इसके ऊपर क्लिक करना है और आपकी वेबसाइट यहाँ पर पब्लिश होने के लिए रेडी हो जाएगी। आपको यहाँ पर आना है, पब्लिश वेबसाइट इसके ऊपर क्लिक कर देना है और आपकी वेबसाइट यहाँ पर पब्लिश हो जाएगी। जैसे ही आपकी वेबसाइट यहाँ पर पब्लिश हो जाए, उसके बाद उसके बाद आपको यहाँ पर स्टेप नंबर थ्री को कंप्लीट करना है। मीन्स आपको अपनी वेबसाइट को प्रमोट करना है। तो वेबसाइट को प्रमोट करने के लिए आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं सोशल मीडिया साइट का। तो सिंपली आपको यहाँ पर किसी भी सोशल मीडिया साइट को टारगेट करना है एंड वहाँ पर आपको अपनी वेबसाइट को प्रमोट करना है। जैसे कि इस वीडियो में हम यहाँ पर एग्जांपल लेने वाले हैं एक्स का। तो मैं आपको एक्स के ऊपर किस तरीके से आप अपनी वेबसाइट को प्रमोट कर सकते हैं उसका प्रोसेस एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो एक्स के ऊपर अपनी वेबसाइट को प्रमोट करने के लिए सबसे पहले आपको एक्स के ऊपर आना है और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अब आपको यहाँ पर अपनी पोस्ट क्रिएट करना है एंड पोस्ट क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करेंगे चैट जीपीटी का। तो सिंपली आपको चैट जीपीटी के ऊपर आना है एंड यहाँ पर आपको अपनी प्रॉम्प्ट को कॉपी एंड पेस्ट कर देना है। जैसे आप यहाँ पर अपनी प्रॉम्प्ट को कॉपी एंड पेस्ट करेंगे तो आपके सामने आपकी पोस्ट बनकर रेडी हो जाएगी। अब आपको यहाँ से अपनी पोस्ट को कॉपी कर लेना है, यहाँ पर आना है, यहाँ पर आपको अपनी पोस्ट को कॉपी एंड पेस्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी वेबसाइट के लिंक को कॉपी एंड पेस्ट कर देना है। जैसे कि मैं यहाँ से कॉपी करूँगा एंड यहाँ पर मैं इसको कॉपी एंड पेस्ट कर दूँगा। फाइनली आपको यहाँ पर आना है, पोस्ट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर अपनी पोस्ट करना है। जितनी पोस्ट आप यहाँ पर करेंगे उतनी आपके पोस्ट के ऊपर ट्रैफिक आएगा, जो डेफिनेटली आपकी वेबसाइट के ऊपर जाएगा। जैसे ही आपका ट्रैफिक आपकी वेबसाइट के ऊपर जाएगा, डेफिनेटली वह आपके कॉल टू एक्शन के ऊपर क्लिक करेगा, आपके लैंडिंग पेज के ऊपर जाएगा, आपके प्रोडक्ट को परचेज करेगा और आप यहाँ पर फोर्टी सिक्स डॉलर की अर्निंग कर पाएंगे। तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर सिंगल पेज वेबसाइट बनाकर अपने आफ्टर प्रोडक्ट को प्रमोट करना है और काफ़ी सारा धन आपको यहाँ पर अर्जित कर लेना है। आई होप आपको आज का मेथड समझ आया होगा, कैसे इसको अप्लाई करना है वह भी आपको समझ में आया होगा। अगर आपको आज का मेथड समझ आया है तो प्लीज़ चैनल को शेयर व सब्सक्राइब करें एंड कम से कम इस वीडियो के ऊपर हंड्रेड लाइक्स लेके आएँ ताकि इसी टाइप का ऑसम कंटेंट हम आपके साथ शेयर कर पाएँ।